देखे वैश्विक आर्थिक तंगी और मंगी मंदी के बीच में आत्मिर्भर भारत के सफर को आश्वस्त करता और आगे बढ़ारता ही बजट है परधानमंती नरेन मोदी जी के नेत्युत में जिस मजबूती के साथ इस पैंडिमिक पीरियड में इस संकट काल में जहां पर अर्थ व्यूस्ता को स्टेबिल रखने के प्रयास किये गए जिसका नतीजा है कि आज हमारे देश की अर्थ व्यूस्ता इस वैश्विक आर्थिक तंगी और मंदी के दोरान भी जो है वो इस्टेबिल रही वहीं दूसरी और गाओ गरीब किसान जुगी जोपड़ी का इंसान नौजवान महिलाएं और करमचारी उसके साथी साथ जो दस्तकार शिल्पकार कारीगर उन सभी के हितों का पूरी मजबूती के साथ ध्यान महरोसे का एक होप का मजबूत एहसास कराने वाला यह देखे मैं प्रधान मंतरी मोदी जी को और निर्मला सीताराजन जी को बदाई देता हूं मैं देश को बदाई देता हूं इस हालात में जब दूनिया की अर्थ विवस्ता डगमगा रही है उस समय सबसे ग्रोइं एकॉ को और आगे मजबूती से ग्रो करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के ओपर 35 प्रतिशत का इजाफा हुआ है इंक्रीज ऑफ 35 परसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर और इंफ्रास्ट्रक्चर से तो हम हर व्यक्ति जोड़ावा है आप देखिए जो और अर्थिववस्ता अपन जिटे में बहुत-बहुत बदाई देता हूँ दूसरी तरफ का गया कि आतम भारत को भी इसमें खास तोरकर तबज्जो दिया गया है जी बिल्कुल इस इसी समय एक एक बूस्टर शॉट जिसे मैं कह सकता हूँ वो मिला है जिससे जी मैनिफेक्ट्चरिंग जो है उत्पा arta वहमारे भारत महीं होगा हर चीच का प्रोडक्शन भारत में होगा तो जो पैसा है भारत का भारत महीं रहेगा और सबसे बढ़ा मार्केट है ऐज भारत यह भी अफ धियान रखिये मैं तो भूसरे देशों को फायदा नमिलकर भारत को फायदा मिलेगा और उस उस зрnek बि which is emphasizing capital expenditure, the virtuous investment cycle that will power GDP growth forward. And the important thing to recognize is that this is a deflationary budget because we are investing on the supply side. It will keep inflation under control. And as a result of that, there will be tremendous job creation and growth in the economy. Our policy, predictability, stability in our tax regime, all of that has been maintained as well. I think that was very much required. We needed to create a level playing field for digital assets, which we have now done for real assets. And so with this as a predictable tax regime, crypto assets can be properly brought into the fold and appropriate gains will have to be paid. I mean, Pradhan Mantri Ji, I want to tell you a lot about this new budget of India. अदोसंदचना के विकास के लिए 35% से ज़्यादा रासी बजट में बढ़ाई गई है. इससे अदोसंदचना के विकास के साथ साथ रोजगार के अवसर स्रिजित होंगे. राज्यों को भी ज़्यादा धन्रासी उपलब्ध कराने के अवसर प्रदान किये गए. और ये ज़्यादा धन्रासी अदोसंदचना के विकास में लगएगी तो भावी रोजगार के अवसर पैदा होंगे. मदप्रदेश को तो बड़ी स्वाकात मिली है. नदी जोडो परियोजना के अंतरगत, कैन और वेत्बा को जोडने पर चवाली सजार करोर रुपे से ज़्यादा की धन्रासी खर्च की जाएगी. बंदेल खंड बदल जाएगा हमारा. ये किसानों की आये दुगना करने का बजट है. खेती को टेकलोजी से जोड़ा है. हाई टेक बना के कैसे टेकलोजी का लाव किसान को मिले है? इसका मार्ग प्रसफ्त किया गया है. प्राकिरत खेती, लोगों के स्वास्त को भी उत्तम बनाएगी और धर्टी का स्वास्त भी उत्तम रहेगा. ये आम आदमी का बजट है जिसमें गरीब और निम्न मध्धंबरगी, मध्धंबरगी, परिवारों की जिन्दगी में खुसाली लाने का प्रयास किया गया है. इस बजट में नई सिख्षा नीती को जमीन पर लागू करने के लिए परयाप्त प्रावधान किया गया है. और कोबिड काल के बाद देश में हेल्थ इंफ्रेस्ट्रेक्चर बहतर बनाने के लिए परयाप्त प्रावधान किया गया है. ये महला सा सक्टी करन का, लिवाओं को रुजगार देने का, गरीब और किसान के कल्यान का, और एक सक्टी साली भारत के इंदर्मान का बजट है, जिसमें देश की सुरख्षा के लिए रख्षा बजट में परयाप्त प्रावधान किया गया है. प्रदान मंत्री जी आजादी के अमरित महुसव के अफसर पर, जिस दिसा में देश को ले जाना चाहते हैं, ले जाना चाहते हैं, उसके लिए परयाप्त संसाधन उपलब्द कराए गएं, मैं प्रदान मंत्री जी को धन्यवाद देता हूं, वित मंत्री जी को बदाई देता हूं.